whatsapp एप्लीकेशन पर Fingerprint Lock kaise laga सकते हैं। हेलो दोस्तों, आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि अपने मोबाइल में whatsapp पर हम Fingerprint Lock कैसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों, आपको मोबाइल की सेटिंग में fingerprint का लॉक का ऑप्शन हमको कहीं नहीं मिल रहा, तो भी मैं गाइस आपको दो तरीका बताऊंगा। दोनों तरीके की मदद से आप whatsapp पर fingerprint lock सेट करना सीख जाओगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर देना और आपको पास में लाइन घंटी दिखाई दे रही उसी घंटी को भी ऑल पर प्रेस कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल फ़ोन में whatsapp को ओपन कर लेना। जैसे दोस्तों अपने मोबाइल में whatsapp को ओपन करके आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर कोने में थ्री डॉट का बटन दिखाई दे रहा, उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर whatsapp की सेटिंग को ओपन कर लेना। जी हाँ दोस्तों, आप अपने मोबाइल में whatsapp की सेटिंग से भी Fingerprint Lock सेट कर सकते हो। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर प्राइवेसी पर क्लिक करके आपको यहाँ पर नीचे इंटरफेस कर लेना और दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा Fingerprint Lock, उस पर क्लिक करके आपको इसको ऑन कर लेना और गाइस आपको यहाँ पर जो भी फिंगर होगा वो टाइप करके आपको यहाँ पर अलाउ कर लेना। जैसे इसको अलाउ कर लोगे तो अपने मोबाइल में Fingerprint Lock सेट हो जाएगा। तो दोस्तों आप भी अपने मोबाइल में whatsapp पर fingerprint lock लगाना चाहते हैं तो इस प्रकार लगा सकते हैं। यदि दोस्तों आपको यहाँ पर fingerprint पासवर्ड लॉक काम नहीं कर रहा तो अपनी मोबाइल की सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करके आपको यहाँ पर नीचे इंटरफेस कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा सिक्योरिटी, उसको आपको ढूंढकर उसको आपको ओपन कर लेना। जैसे उसको ओपन करके आपको यहाँ पर नीचे इंटरफेस कर लेना और दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा प्राइवेसी एंड ऐप्स लॉक, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा ऐप्स लॉक, उस पर क्लिक करके आप अपनी इच्छा अनुसार किसी भी एप्लीकेशन पर लॉक लगा सकते हो। जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर whatsapp पर fingerprint lock लगाना चाहते हैं तो गाइस आपको यहाँ पर whatsapp को ढूंढ लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर whatsapp को ऑन कर लेना। यदि उसको ऑन करके आपको यहाँ पर बाहर आ जाना और गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा मॉडिफाई प्राइवेसी पासवर्ड, उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर fingerprint को सेट कर लेना। जैसे इसको सेट कर लोगे तो अपने मोबाइल में whatsapp पर Fingerprint Lock सेट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपको यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक जो कर देना और फ्रेंड्स ये वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर जरूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।